जाहिर रह्मान साथ जुड़ेंगे ये भी मेंबर है तालिबानी जमात के दीपास जी आपने तब्लीगी जमात को तालिबानी जमात जानपूच के कहा है या गलती से कहा है नहीं मैंने नहीं कहा हमने इस शब्द का सेमान नहीं किया जिस लंका को पाने के लिए रामड को अपने दसों शीश को काट कर भगवान शिप के चरणों में चढ़ाना पड़ता था, उस लंका का राज सुग्रीव को भगवान राम ने दे दिया. लंका का राज सुग्रीव को भगवान राम ने दे दिया. देखते रही आज तक एक समय था जब लोग दूर दर्शन के निउस पर आग बंद करके भी भरुसा कर लिया करते थे पर आज की निउस चैनल ऐसे नहीं है जिस पर लोग भरुसा कर सके निउस देखने के बाद हमें खुद ही सुचना पड़ता है कि क्या हम इस पर भरुसा कर सकते हैं और हमें कौन सा निउस चैनल देखना चाहिए ये भी सुचना पड़ता है समचार कहीं न कहीं हमारे समाज पर भी ठेक डालता है और साथ यहीं वज़ रही होगी कि महात्मा गंधी और नहरू जी के जैसे निता देश के लोगों को जागरूप करने के लिए अखबारों का साहरा लेते थे पर आज दोर बदल चुका है आज के मीडिया पर मार्केटिजम यानि की बजारवाद पूरी तरह से हावी हो चुका है अगर साव भासा में बुला जाया तो मीडिया अब मंडी में आ चुकी है समय के साथ सब बदल गया है पर अर्थ नहीं बदला जैसे की दला से दलाल और उसे आगे चलके ब्रोकर और अब कंसल्टेंट्स आज के मीडिया को भी आप यहीं समझ लिए पहले ये लोगों के भी समचार पहुचाने का बिजनेस करते थे अब इसे दो कदम आगे पढ़ाया और इसमें ब्रोकरी का काम जोड़ दिया गया है मुनाफ़ा कमाने की चकर में देश की मीडिया ये भूल गई है कि मीडिया का मतलब क्या होता है हमें जो जरूरी नहीं वो दिखाया जाता है और जो जरूरी है उसे छुपाया जाता है आज के चैनलों का हाल ऐसा है कि पहले गलत न्यूज दिखाते हैं फिर उसके बाद माफि मांगते हैं बेवज़े की डिवेट कराते हैं जिनमें इनका ज्यादा तर मुद्धा पाकिस्तान, राममंदीर, अपोजीसन और गाय होता है जबकि economy, government, job, school, hospital जैसे मुद्ध पर ये बात करना पसंद नहीं करते और कभी-कभी तो इनका डिवेट हिंसक रूप भी ले लता है पर एक समय ऐसा भी था जब मीडिया पर लोग सवाल नहीं उठाते थे लोगों के बेच न्यूज पैस करने का तरीका कुछ और ही होता था वो जब माना था दूरदर्सन का जब समीना रंग, सल्मा सुल्ताना, विना स्कौर और मिनू तलवार जैसे बहतरीन और भरोसे मन न्यूज एंकर न्यूज सुनाया करते थे तब के समय सायथ 10% लोगों के यहां भी टीवी नहीं होती थी पर उसमें कहीं एक सेट होता था तो सब वहीं जाकर समचार देख लेते थे तब साब सुत्री भासा बहतरीन वोईस ओबर वाली आवाज उसन होता था खेर अब तो नहीं चानलों के आजाने से कोई दूरदर्सन देखना पसार नहीं करते 1970 से 80 के बीच ये दूरदर्सन पर फेमस चहरा बन चुके थे आज भी ये एक सक्सेस वोईस ओबर आर्टिस्ट है मेट्रों जो आवाज सुनाई देती है वो समीना रंग की नमबर दो सलमा सुलताना इन्होंने 1967 से 1997 तक यानि की 30 सालों तक दूरदर्सन पर निजुजेंकर का काम किया था 23 साल की उमर में इन्होंने दूरदर्सन पर निजुजेंकर के लिए ओडिशन दिया था और वो सिलेक्ट हो गई निजुजेंकर से रिटायर होने के बाद दूरदर्सन के लिए समाजी वी सेयो पर धरवाईखों का डिरेक्शन करने लगी जो लोगों को काफी पसंद आते थे इन्होंने अपने प्रोडक्शन हाउस लेंस विउस प्राइबेट लिमेटेट के तहट पंच तंत्र से सुनो कहानी स्वर मेरे तुमारे पर जलते सवाल से सबका ध्यान की जा था नमबर तीन अविनास कॉर सिरेन इनका जन नेदिली के एक सिख परिवार में 21 जुलाई 1955 को हुआ था इनकी सुरुवात 1989 में दूरदरसन के एक साइन सो बिज्यान पत्रिका में एक इंकर के रूप में हुई थी 1980 से 1990 तक ये इंडियन टीवी की सबसे पॉपलर स्टार में से एक थी इनकी साधी मंजित सिंग सेरीन से हुई है इनका माथे पर बड़ा सा टीका लगाना लोगों के बिच काफी फेमस हुआ इन्होंने भी लगवख दूरदरसन पर 30 सालों तक काम किया दूरदरसन के जमाने के निव जैंकरों के लिस्ट इतनी लंबी है कि इन पर एक नई वीडियो बनाई जा सकती है दूरदरसन के निव जैंकरों के लिस्ट इतनी लंबी है कि बताते बताते ये वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी बस तो मैं न्यूज एंक रोप पर एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर किजिएगा